श्रद्धावाननसूयश्च शृणुयादपि यो नरः सोऽपि मुक्तः शुभान् लोकान् प्राप्नुयात् पुण्यकर्मणाम्। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने मंगलवार के कार्यक्रम में। आज एक ऐसा कार्यक्रम लेकर के उपस्थित हूं जो प्रायः कई बार लोग मुझसे पूछते हैं कि पंडित जी आप कार्यक्रम बताते तो हैं पर उपाय नहीं बताते। सो उपस्थित हूं आप लोग के सामने। आज शनि, राहु और केतु जब कभी भी दशाओं में चल रहे हों या जब इनके कारण आपकी कुंडली में पंचम भाव परेशान हो जिसके कारण संतान न होती हो, या फिर इनके कारण भाग्य भाव कमजोर हो जिसके कारण भाग्य का साथ न मिलता हो, या फिर इनके कारण अष्टम भाव कमजोर हो या परेशान हो जिससे स्वास्थ्य में परेशानी होती हो, छठा भाव परेशान हो या कोई भी भाव, या कारोबार न बनता हो, दशम स्थान को ये पीड़ित करके रखे हों, तो आखिर इनके उपाय क्या होते हैं। मैं आप लोगों को एक बड़ी गहरी बात बताता हूं। ज्योतिष में उपाय के नाम पर आजकल बड़ा ढोंग है और बड़ा झोल भी है। बहुत सारी चीजें हैं जो काम करती हैं। पूजा करने का निश्चित रूप से फल होता है, पर यथेष्ट और योग्य ब्राह्मणों के द्वारा। जो व्यक्ति संपूर्णतया ब्राह्मण धर्म का पूर्णतया पालन करता है उसके द्वारा ही किसी भी प्रकार के मंत्रों के जप का फल मिलता है, अन्यथा वो पैसे बर्बाद है। ठीक उसी तरीके से इन ग्रहों को हम या तो दान देकर के ठीक कर सकते हैं, या तो उनके निमित्त मंत्रों के जप और उनका पुण्य उन्हें दे करके आ, उनको ठीक कर सकते हैं, या तो फिर उनके रत्नों को धारण करके या फिर उनके रंगों को धारण करके हम इन ग्रहों को साध सकते हैं। मैंने अभी दो तीन दिन पहले एक कार्यक्रम में बात कही थी, का करी है नवग्रह रंग जब होए हरि के संग। हरि का संग साध लिया जाए तो नवग्रह उनसे विपरीत नहीं है। ये नवग्रह नवग्रह जो हैं ये सब भगवान के अवतार हैं। मैंने इस पे बहुत पहले भी कार्यक्रम में कई बार ये बात कही है। जैसे सूर्य राजा राम है, भगवान राम है, चंद्रमा भगवान कृष्ण है, मंगल नृसिंहावतार, बुद्ध बौद्धावतार, गुरु वामनावतार, शुक्र जो है वो परशुराम अवतार हैं, ऐसे करके आदि आदि। तो कहने का अर्थ है कि हमें इनको, जैसे आप अगर कोई पूजा पाठ कराते हैं तो क्या करते हैं, उनको मंत्रों से आवाहित किया जाता है, उनका आवाहन होता है, उनको उनके रंग की वस्तु चढ़ाई जाती है, है ना। तो उनको अबीर चढ़ाया जाता है, गुलाल चढ़ाया जाता है, रोली चढ़ाई जाती है, कुमकुम चढ़ाया जाता है, अक्षत चढ़ाया जाता है, चंदन चढ़ाया जाता है, विशेष प्रकार की पुष्प की मालाएं अर्पित की जाती हैं, उनके निमित्त मंत्र जपे जाते हैं, उनका विनियोग बढ़ा जाता है, मंत्रों का जप बाद में फिर समर्पित किया जाता है। तो उसी तरीके से जब कभी भी किसी भी व्यक्ति की कुंडली में शनि, राहु और केतु परेशानी के कारण बन रहे हों, चाहे किसी भी क्षेत्र के लिए, अब ग्रह अगर परेशान करेगा तो वो कुछ भी कर सकता है। तो एक उपाय बड़ा सिद्ध है, लाल रंग के धागे, मतलब धागा तो नहीं, कर कहूंगा उसे, कर या फिर ऊन कह सकते हैं, रेशम, ऊन या कुछ भी धागा अगर कर मिल जाए तो वो भी, या अगर ना मिले तो सिर्फ ऊन, जो ऊन होता है, तो लाल रंग का ऊन, पीले रंग का ऊन और हरे रंग का ऊन, ये तीनों ले लीजिए। और इतनी लंबाई का लेना है कि आपके पैर के नाखून से सर के बाल तक की लंबाई तीनों धागों की होनी चाहिए। और फिर उनको एक ही में रस्सी जैसा बट देना है, ऐसे जैसे तीनों रस्सी एक ही साथ बट देना है। और मंगलवार के दिन इसको भगवान भोलेनाथ पे अर्पित कर देना है, मतलब उनको चारों तरफ से शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए, लपेट दीजिए और उसकी पूजा कर लीजिए। दूध, दही, जल, घी, शहद, अक्षत, चंदन, कुमकुम आदि से उनको विधिवत पूजा उसकी कर लीजिए। और अगर जिस भी ग्रह की दशा चल रही है, या तो शनि या तो राहु या तो केतु, तो उनके वैदिक मंत्रों का कम से कम 108 बार जप कर दीजिए। 27 गुणा 4, एक नक्षत्र 4 चरण और 27 नक्षत्र, तो 27 गुणा 4 108 हो गया। या तो फिर आप अधिक संख्या में करना चाहें तो 1000 कर सकते हैं, 11 माला कर सकते हैं, 3 माला कर सकते हैं या 5 माला कर सकते हैं, जो भी आपके ऊपर से दशाएं चल रही हैं उस ग्रह के वैदिक मंत्र का। वैदिक मंत्र अगर न पढ़ सके तो बीज मंत्र का भी यथेष्ट रूप से उच्चारण अधिक संख्या में करके आप उस धागे को निकाल करके वहीं भगवान के सामने मंदिर में अगर ये काम करें तो ज्यादा उत्तम होगा। उसे अपने गले में धारण कर लीजिए छोटा करके, वो तो बहुत बड़ा होगा। उस तीनों को एक साथ बट लिया, भगवान को चढ़ा दिया, फिर निकाला और उसको ऐसा कर दिया कि अपने गले में आ जाए। इससे शनि, राहु और केतु के तीनों प्रभाव ठीक होने लगते हैं। और दूसरा, ये कम से कम आपको किसी दूसरे का हंसी का पात्र नहीं बनाता, ये हंसी का पात्र आपको नहीं बनने देते। इतना ही नहीं, आपकी प्राथमिकता हर जगह बनी रहती है, आप सभी जगह पूजनीय होने लगते हैं, आपका ऑरा बढ़ता है और आपका प्रभाव भी बढ़ता है। ये उपाय आप करके देखिए, निश्चित रूप से इसके बड़े फायदे हैं। मैंने ये उपाय 2000 कब किया था? 2014 में किया था मैंने ये उपाय, मैं खुद इस उपाय को मैं कर चुका हूं। 2014 में मैंने ये उपाय किया था, इसी वजह से मैंने ये आपको उपाय बताया है। शनि, राहु और केतु तीनों एक साथ इस उपाय से साधे जा सकते हैं।
आइए अब गीता जी के श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के अठारहवें अध्याय के इकहत्तरवें श्लोक में भगवान ने गीता जी की महिमा बताई है कि जो व्यक्ति प्रत्येक दिन या किसी भी समय गीता जी के एक अध्याय का भी पाठ अगर रोज दिन करता है तो उसके संपूर्ण पापों का शमन हो जाता है, ऐसा इन्होंने कहा है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।